नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba 1st year के second semester में आपका जो सब्जेक्ट है समाजशास्त्र, उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमें समाजशास्त्र के ऊपर बताइए कि कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे हमारे paper में। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके paper में आ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होता है, जिसका उत्तर आपको 50 शब्दों में लिखना होता है। तो दोस्तों ये अलग अलग कॉलेजों में प्रश्न पत्र अलग अलग होता है, लेकिन अधिकतर जो कॉलेज में आता है दोस्तों अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर आपको 50 शब्दों में लिखना होता है। आप अपने प्रश्न पत्र के निर्देशानुसार उसका उत्तर दे सकते हैं। दोस्तों एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मैं आपको जो भी प्रश्न बताऊँगा उसका आप क्या कीजिएगा, किसी सीरीज से या कॉपी से उस प्रश्न को मिला करके उसका उत्तर याद कर लीजिएगा, ताकि आपको परीक्षा में कोई दिक्कत ना हो। और अगर परीक्षा से कोई भी रिलेटेड आपको दिक्कत होता है तो कमेंट करके बताइए, मैं उसका सोल्यूशन जरूर दूंगा आपको। तो दोस्तों देखिए, आपका जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है इसके अंदर आपको 10 क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके paper में आएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, ध्यान से देखिएगा, पहला क्वेश्चन है आपका, भारतीय समाज में परिवर्तन के दो क्षेत्र लिखिए। यानी कि भारतीय समाज में परिवर्तन कैसे हुआ उसके दो क्षेत्र आपको लिखना है, कौन कौन से क्षेत्र हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय एकीकरण के बारे में लिखिए, यानी राष्ट्रीय एकीकरण क्या है उसके बारे में आपको लिखना है। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों आपका, सांप्रदायिकता के चार कारण लिखिए, यानी सांप्रदायिकता क्या है उसके चार कारण आपको लिखना है। चौथा क्वेश्चन है आपका, परिवार नियोजन से आप क्या समझते हैं। दोस्तों परिवार नियोजन क्या होता है उसके बारे में आपको लिखना है। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है आपका, हिंदू महिलाओं की हिंदू महिलाओं की कोई चार वैवाहिक समस्याएं बताइए, यानी कि जो हिंदू महिला होती है उनकी वैवाहिक की चार समस्याएं आपको बताना है। उसके बाद छठा क्वेश्चन है आपका, मंडल आयोग के चार सुझाव दीजिए, यानी कि जो मंडल आयोग होता है उसके चार सुझाव आपको देना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, विवाह को परिभाषित कीजिए, यानी विवाह क्या होता है उसकी परिभाषा आपको देना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, धर्म को परिभाषित कीजिए, यानी कि धर्म क्या होता है, धर्म को आपको परिभाषित करना है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, नौवां क्वेश्चन है, वर्ग एवं जाति में दो अंतर लिखिए, यानी कि वर्ग एवं जाति में क्या अंतर होता है उसके दो अंतर बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, गांव एवं नगर को परिभाषित कीजिए, यानी गांव क्या होते हैं और नगर क्या होते हैं इसकी परिभाषा आपको बताना है। तो दोस्तों ये 10 क्वेश्चन हो गए आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न के। अब हम लोग देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आपके हैं। तो दोस्तों देखिए, लघु उत्तरीय प्रश्न जो होता है इसका उत्तर आपको 200 शब्दों में देना होता है। इसके अंदर जो आपका पहला क्वेश्चन है, ग्रामीण एवं नगरीय जीवन के भेद स्पष्ट कीजिए, यानी कि गांव का जीवन कैसा होता है और नगर का जीवन कैसा होता है इसका भेद आपको बताना है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका, वैदिक धर्म के रूप में हिंदू धर्म का सूत्रपात किस प्रकार हुआ, यानी कि जो वैदिक धर्म है उसके रूप में जो हिंदू धर्म का सूत्रपात है वो किस प्रकार हुआ इसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है आपका, जनजाति की परिभाषा एवं विशेषताएं बताइए, यानी कि जो जनजाति है उसकी परिभाषा देना है।
और उसकी विशेषताएं बताना है आपको। आपका अगला क्वेश्चन है, हिंदू विवाह के धार्मिक प्रवृत्ति की विवेचना कीजिए, यानी कि जो हिंदू विवाह है उसके धार्मिक प्रवृत्ति क्या है उसकी विवेचना आपको करना है। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों आपका, संयुक्त परिवार किसे कहते हैं, विशेषताएं भी बताइए, यानी संयुक्त परिवार किसे कहते हैं और उसकी विशेषताएं भी आपको बताना है। उसके बाद छठा क्वेश्चन है दोस्तों आपका, राष्ट्रीय एकता की बाधाओं को दूर करने के उपाय बताइए, यानी कि जो राष्ट्रीय एकता की बाधाएं हैं उसको कैसे दूर कर सकते हैं उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है आपका, भारतीय समाज में स्त्रियों की स्थिति क्या है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आठवां, कस्बा से आप क्या समझते हैं, यानी जो कस्बा होता है उससे आप क्या समझते हैं उसके बारे में आपको बताना है। तो दोस्तों ये आठ क्वेश्चन हो गए आपके लघु उत्तरीय प्रश्न से, जिसका उत्तर आपको 200 शब्दों में लिखना होता है। अब हम लोग देखेंगे दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसका उत्तर आपको 500 शब्दों में लिखना होता है। तो दोस्तों इसके अंदर जो आपका पहला प्रश्न है, भारतीय समाज में कौन कौन सी विविधाएँ विविधताएं पाई जाती है वर्णन कीजिए, यानी भारत समाज में कौन कौन सी भिन्नता पाई जाती है उसके बारे में आपको वर्णन करना है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका, भारत में जाति की राजनीति पर एक निबंध लिखिए, यानी कि भारत में जाति के ऊपर जो राजनीति होता है उसके ऊपर आपको एक निबंध लिखना है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है आपका, माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की विवेचना कीजिए, यानी जो माल्थस की जनसंख्या का सिद्धांत है उसके बारे में आपको बताना है। चौथा क्वेश्चन है आपका, वर्ग की परिभाषा दीजिए तथा वर्ग एवं जाति के भेद स्पष्ट कीजिए। सबसे पहले आपको वर्ग की परिभाषा देना है, उसके बाद वर्ग और जाति में भेद स्पष्ट करना है। उसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन है पांचवा, भारतीय समाज में वर्तमान परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए और भारतीय समाज तथा पाश्चात्य समाज में अंतर भी स्पष्ट कीजिए, यानी कि भारतीय समाज के वर्तमान परिवर्तन की व्याख्या करना है और भारतीय समाज तथा पाश्चात्य समाज में अंतर भी स्पष्ट करना है। तो ये पांच क्वेश्चन हो गए दोस्तों आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का, जिसका उत्तर आपको 500 शब्दों में देना होता है। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चन मैं आपको बता दिया जो आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न से, लघु उत्तरीय प्रश्न से और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से थे। तो आप इन क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और उसके बाद से इसका उत्तर जो है किसी किताब से या सीरीज से मिला करके याद कर लीजिए, ताकि आपको परीक्षा में कोई दिक्कत ना हो। और नेक्स्ट वीडियो आप किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहते हैं कमेंट करके बताइए, मैं उस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। Thank you दोस्तों।